Hello students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कर कवर करने वाले हैं 2ndyearchemistry का। तो ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आपको इसे ध्यान से सुनना चाहिए। Chemistry of sulphuric acid. Sulphuric acid की chemistry क्या है, इस, इस वीडियो में हम कंप्लीट sulphuric acid का टॉपिक कवर करेंगे, साथ में Contact Process को भी देखेंगे। Contact Process से एक्चुअली हम क्या करते हैं, sulphuric acid को प्रिपेयर करते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारा लॉन्ग क्वेश्चन बन जाता है। अ, हमारे पास इस चैप्टर के अंदर दो लॉन्ग क्वेश्चन हैं और दोनों ही प्रिपरेशन के अंदर आते हैं, जिसके अंदर पहले हम sulphuric acid की प्रिपरेशन और पहले हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड की प्रिपरेशन के अंदर जो कैस्टनर केलनर सेल पढ़ा था, ये दो लॉन्ग क्वेश्चन हैं, तो इनको आप ध्यान से पढ़ें। तो आइए देखते हैं chemistry of sulphuric acid. तो सबसे पहले sulphuric acid क्या है, ये एक तरह का एसिड है और एसिड यहाँ पर इसका फार्मूला है H two S O four. H two S O four इसे sulphuric acid कहते हैं, ये आपको ध्यान में होना चाहिए। आगे देखते हैं इसकी प्रॉपर्टीज़ कुछ है। ये हाईली कोरोसिव है। एसिड जो भी होते हैं वो ज़्यादातर कोरोसिव होते हैं। कोरोसिव का मतलब है ये, अ, जो है वो हाथ को जला देते हैं। जब हम उसको टच करते हैं तो वो या तो हाथ को जला देते हैं या तो वो हमें नुकसान देते हैं। वो, अ, जो है वो, अ, वो रिएक्शन करने लगते हैं। एसिड जो है वो ज़्यादा, अ, रिएक्टिव होते हैं, वो रिएक्शन करने लगते हैं मेटल्स के साथ और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के साथ। तो हमारे, अ, इंसान की चमड़ी के अंदर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं तो उनके साथ ये रिएक्शन करने लगते हैं, तो इसीलिए ये हाईली कोरोसिव हैं, आपको इसे टच नहीं करना चाहिए। कलरलेस लिक्विड है, इसके अंदर इसका कोई कलर नहीं होता। Sulphuric acid जो है एक लिक्विड है, पानी की तरह होता है, लेकिन ये पानी की तरह, अ, जो है वो पतला नहीं होता है, बल्कि ये विस्कस होता है। विस्कस हम कहते हैं जिसकी डेंसिटी ज़्यादा हो, तो ये विस्कस होता है, मतलब इसकी डेंसिटी पानी से ज़्यादा होती है। ये ऑयल की तरह होता है, ऑयल की तरह हमें दिखता है। वाइडली यूज्ड कंपाउंड है ड्यू टू वर्सेटाइल नेचर। इसकी नेचर जो है वो वर्सेटाइल है, मतलब ये बहुत सारे कंपाउंड्स के अंदर यूज़ होता है, बहुत सारी चीज़ों के अंदर ये अपने आप को अडॉप्ट करता है और यूज़ होता है। मतलब डाइवर्स, इसकी जो नेचर है वो डाइवर्स है, ये बहुत सारी चीज़ों के अंदर यूज़ होता है और ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है chemistry के अंदर sulphuric acid का। इतना दूसरे किसी कंपाउंड का यूज़ नहीं होता जितना sulphuric acid का होता है। तो oil of vitriol, sulphuric acid को एक और भी नाम दिया जाता है जो है oil of vitriol. Sulphuric acid को ऑयल ऑफ विट्रियोल भी कहा जाता है। और ये क्यों कहा जाता है, क्योंकि जब पहले स्टार्ट में sulphuric acid को बनाया जाता था तो उस, उस एक, एक प्रोसेस था जिसके अंदर विट्रियोल को यूज़ किया जाता था, ग्रीन विट्रियोल को यूज़ किया जाता था। ग्रीन विट्रियोल क्या है, यहाँ पर फेरस सल्फेट जो है इसे ग्रीन विट्रियोल कहा जाता है। फेरस सल्फेट को ग्रीन विट्रियोल कहा जाता है और इससे फेरस सल्फेट को ही यूज़ किया जाता था हमारे पास sulphuric acid बनाने के लिए, तो इसीलिए sulphuric acid को ऑयल ऑफ विट्रियोल भी कहा जाता है। तो ये हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज़ है। आगे चलते हैं, इसकी प्रिपरेशन के, अ, देखते हैं कि कैसे प्रिपेयर होता है sulphuric acid. और ये जो प्रोसेस है Contact Process, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। हमारे पास इसकी एक झलक है, एक पिक्चर है जो आप देख सकते हैं।
ये है हमारे पास the contact process. इस प्रोसेस के अंदर हम क्या करते हैं, Sulphuric Acid की प्रिपरेशन करते हैं। तो यहाँ पर आपको ये बहुत सारे जो है वो टावर या इन्हें आप कंपार्टमेंट या कंटेनर भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमारे पास टोटल कितने हैं, सेवन हमारे पास टावर हैं। हर टावर का अलग नेम है और हर टावर के अंदर एक अलग काम हो रहा है। इस Sulphuric Acid की प्रिपरेशन के अंदर हमारे पास टोटल स्टेप्स कितने हैं, चार स्टेप्स हैं हमारे पास और हर स्टेप के अंदर एक अलग ही केमिकल रिएक्शन होता है। तो ये बहुत ही सिंपल है, इतना भी मुश्किल नहीं है। हम आइए देखते हैं, यहाँ से स्टडी करते हुए हम समझेंगे इसको। तो सबसे पहला स्टेप, पहले स्टेप की तरफ चलते हैं जो कि Contact Process के अंदर आता है। ये स्टेप है oxidation of sulphur to sulphuric, to sulphur dioxide. तो हमें यहाँ पर सबसे पहले इस प्रोसेस के अंदर एक चीज़ रिक्वायर होगी, वो है सल्फ़र। Sulphuric Acid को प्रिपेयर करने के लिए हमें एक एलिमेंट की ज़रूरत ज़रूरत होगी, वो है सल्फ़र। और सल्फ़र के साथ साथ हम क्या करेंगे, ऑक्सीजन को भी यहाँ पर यूज़ कर लेंगे। तो सबसे पहले सल्फ, सल्फ़र की क्या करनी है, ऑक्सीडेशन करनी है। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या है, हमारे पास सल्फ़र के अंदर ऑक्सीजन को हम ऐड करेंगे। तो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन को हम ऑक्सीडेशन भी कहते हैं। तो यहाँ पर सल्फ़र की ऑक्सीडेशन होगी और क्या बनेगा, सल्फ़र डाइऑक्साइड। तो burning of sulphur in air at sulphur burner. हमारे पास एक कंटेनर होता है, सबसे पहला कंटेनर, इसे हम सल्फ़र बर्नर कहते हैं या फिर पायराइट बर्नर कहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ से रिएक्शन स्टार्ट होता है, इसे पायराइट बर्नर या सल्फ़र बर्नर कहते हैं इस बॉक्स को। और इसके अंदर ही हम सबसे पहले सल्फ़र को इंटर करते हैं और यहाँ पर रिएक्शन जो होता है उसे हम कहते हैं ऑक्सीडेशन ऑफ सल्फ़र। तो यहाँ पर ये रिएक्शन स्टेप वन में आपको दिख रहा है, सल्फ़र है, उसके साथ ऑक्सीजन का रिएक्शन हो रहा है और क्या बन रहा है, सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस बन रही है, एस ओ टू गैस। अब यहाँ पर ऑक्सीडेशन कैसे हुई है, सल्फ़र की जो हमारे पास ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो क्या है, यहाँ पर सल्फ़र की ऑक्सीडेशन स्टेट ज़ीरो है और यहाँ पर सल्फ़र की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, हमारे पास प्लस फोर है। प्लस फोर कैसे है, क्योंकि ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन की माइनस टू है, दो ऑक्सीजन की क्या होगी, माइनस फोर होगी, तो सल्फ़र की प्लस फोर हो जाती है। तो अब यहाँ से सल्फ़र की जो है, सल्फ़र की ऑक्सीडेशन स्टेट ज़ीरो से प्लस फोर में जा रही है, मतलब ऑक्सीडेशन हो रही है, ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ रही है, मतलब ऑक्सीडेशन हो रही है। तो सल्फ़र यहाँ पर ऑक्सीडाइज होगा और हमारे पास सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस बन जाएगी। ये हमारे पास फर्स्ट कंटेनर के अंदर प्रोसेस होगा और ये फर्स्ट स्टेप है इस प्रोसेस का। तो इस प्रोसेस को करने के लिए हमें टेम्परेचर ज़्यादा देना होगा। इस कंटेनर के अंदर, इस बर्नर के अंदर, सल्फ़र बर्नर के अंदर जो टेम्परेचर होता है वो 400 से 500 सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर हमें रखना होता है ताकि सल्फ़र ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करे।
तो ये हमारे पास फर्स्ट स्टेप हो गया। अब ये जो सल्फ़र बना है, सल्फ़र इसके अंदर बहुत ज़्यादा इम्प्योरिटीज़ होती हैं, ऐसी ऐसी इम्प्योरिटीज़ होती हैं जो कि अगर हम डायरेक्टली आगे चला दें हमारे पास कॉन्टैक्ट टावर के अंदर जहाँ पर हमारा स्पेशल रिएक्शन होना है, तो वहाँ पर क्या होगा, वो गड़बड़ कर देगा और रिएक्शन सही से नहीं हो पाएगा और हमें जो Sulphuric Acid है वो उसकी अमाउंट कम मिलेगी। तो इसीलिए इन इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करने के लिए, इन जो अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो कि हमारे काम की नहीं है, उन्हें रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको सबसे पहले प्यूरीफाई करते हैं। इसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें मौजूद होती हैं इस सल्फर, इस गैस के अंदर? ये हमारे पास जो सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस है इसके अंदर इम्प्योरिटीज़ होती हैं, जैसे कि डस्ट होती है, इसके अंदर मिट्टी होती है, क्योंकि सल्फ़र जो है ज़मीन से निकाला जाता है और ज़मीन से जो निकला हुआ सल्फ़र है उसके अंदर मिट्टी भी मौजूद होती है, आर्सेनिक भी मौजूद होता है। आर्सेनिक एक एलिमेंट है और ये हमारे पास मौजूद होता है इस सल्फ़र के साथ, और कार्बन डाइऑक्साइड भी इस सल्फ़र के साथ मौजूद होती है जो कि सल्फ़र डाइऑक्साइड के अंदर भी आ जाती है इम्प्योरिटीज़ के तौर पे। तो these are removed by purification, ये जो है प्यूरिफिकेशन के तौर पे रिमूव किए जाते हैं। तो ये कहाँ पर प्यूरिफिकेशन होगी? ये हमारे पास होगी इन तीन टावर्स के अंदर। सबसे पहले यहाँ पर सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस बनी है, अब यहाँ पर इन तीन टावर्स के अंदर ये प्यूरिफिकेशन होगी और जो दूसरा स्टेप हमारे पास है वो यहाँ पर कॉन्टैक्ट टावर के अंदर स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर तीन हमारे पास बॉक्स हैं, तीन टावर हैं जो कि इस प्यूरिफिकेशन के प्रोसेस को करेंगे और उसके बाद जो है यहाँ पर हमारा दूसरा स्टेप स्टार्ट होगा। तो ये प्यूरिफिकेशन को भी हम दूसरा स्टेप कह सकते हैं और इसको तीसरा, लेकिन यहाँ पर हमारी बुक के अंदर ये दूसरा स्टेप कहा गया है। हम यहाँ पर प्यूरिफिकेशन को एज ए कंसीडर कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ये जो बॉक्स है इसे हम कहते हैं डस्ट फिल्टर। यहाँ पर मट्टी रिमूव की जाती है सल्फ एस ओ टू गैस से, जो हमारे पास सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस है इसके अंदर से मिट्टी रिमूव की जाती है। मट्टी कैसे रिमूव की जाती है? सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस को यहाँ पर दस से पंद्रह मिनट तक ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर मट्टी जो होती है वो आराम आराम से नीचे बॉटम में चली जाती है और यहाँ पर जो है ये मट्टी जमा हो जाती है और सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस है यहाँ से फिर से आगे चलने लग जाती है दस से पंद्रह मिनट के बाद। तो इसे हम, इस टावर को हम डस्ट फिल्टर टावर कहते हैं, जिसमें डस्ट को रिमूव किया जा रहा है। दूसरा जो हमारे पास कंटेनर है या टावर है ये वॉशिंग टावर कहलाता है। इस वॉशिंग टावर के अंदर हम क्या करते हैं, आर्सेनिक को रिमूव करते हैं। तो एस ओ टू के साथ जो आर्सेनिक मौजूद है, आर्सेनिक हमारे पास एलिमेंट जो मौजूद है उसको रिमूव करते हैं। कैसे रिमूव करते हैं? इसके ऊपर से हम क्या करेंगे, वाटर को लगा देंगे, पानी इसके ऊपर से हम लगा देंगे। तो इस तरह एक तरह से हम इसको क्या करें, वाश कर रहे हैं। एस ओ टू को यहाँ पर, वाटर को यहाँ पर लगाकर हम इसको वाश कर रहे हैं और इसीलिए इस टावर को हम वॉशिंग टावर कहते हैं। इसमें हम वाश करके इसमें जो आर्सेनिक है उसको रिमूव करते हैं। तो जैसे ही हम आर्सेनिक जो है ये हाईली सोल्यूबल होता है, जैसे भी पानी आता है तो ये उससे डिज़ोल्व हो जाता है और हमारे पास एस टू जो गैस है ये ऊपर आ जाती है और आर्सेनिक डिज़ोल्व होके इसके नीचे पानी में, पानी के अंदर चला जाता है। तो यहाँ से गैस जो आ रही है अब ये प्योर होगी, लेकिन इसके अंदर एक और भी प्रोसेस हो रहा होगा कि इसके अंदर जो है वाटर के ड्रॉपलेट्स जो हैं इस गैस के अंदर फंस गए होंगे, मतलब ये मॉइस्ट गैस हो जाएगी। तो अब इसको सुखाना है, इस गैस को सुखा कर फिर हम जो है उसके अंदर लाएंगे, तब जाके हमारा काम होगा। तो अब इसको सुखाने के लिए हम यहाँ पर एक ड्राइंग एजेंट लगाएंगे। ड्राइंग एजेंट क्या है? ड्राइंग एजेंट एक ऐसा एजेंट होता है जो कि किसी भी सब्सटेंस में से पानी को रिमूव कर देता है। तो यहाँ पर ड्राइंग एजेंट या फिर डिहाइड्रेटिंग एजेंट जो है हम क्या यूज़ करने वाले हैं, Sulphuric Acid. तो आप बोलेंगे कि अभी तो हमने Sulphuric Acid को बनाया ही नहीं है और यहाँ पर Sulphuric Acid को यूज़ करने लग रहे हैं। तो बेटा यूज़ तो होगा इसके अंदर, इसके अंदर हम दो बार Sulphuric Acid को इस प्रोसेस के अंदर यूज़ करते हैं ताकि हमारा काम हो सके। तो Sulphuric Acid बहुत ही थोड़े अमाउंट में यहाँ पर यूज़ होगा और ये किसी भी और प्रोसेस से हम प्रोड्यूस करके यहाँ पर यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पर H two S O four यहाँ पर हम ऊपर से लगाएंगे ताकि ये जो एस ओ टू गैस है ये क्या हो जाए, सूख जाए और इसके अंदर से वाटर जो है वो रिमूव हो जाए। तो H two S O four यहाँ पर वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा और यहाँ पर इस टावर को हम ड्राइंग टावर कहते हैं। तो ये यहाँ पर प्यूरिफिकेशन के अंदर तीन प्रोसेस आ रहे हैं, एक यहाँ पर डस्ट को रिमूव करने वाला डस्ट फिल्टर के अंदर, और दूसरा वाटर को हम ऐड करके वॉशिंग टावर के अंदर वॉश कर रहे हैं गैस को, और तीसरा हम सुखा रहे हैं H two S O four sulphuric acid की हेल्प से। तो ये हमारे पास प्यूरिफिकेशन के अंदर आ जाता है और ये कोई स्टेप हमारे बुक के अंदर बयान नहीं किया गया है, बल्कि ये सिर्फ प्यूरिफिकेशन है जो कि हमने जो गैस प्रोड्यूस की है S S O two sulphur dioxide, इसको हम प्यूरिफाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये तीनों प्रोसेस यहाँ पर हमने शॉर्ट में लिखे हैं। S O two is kept to ten to fifteen minutes in dust filter. Dust filter chamber के अंदर हम क्या करते हैं, एस ओ टू को दस से पंद्रह मिनट तक रखते हैं टू रिमूव डस्ट, जहाँ से डस्ट मिट्टी जो है रिमूव हो जाती है। आर्सेनिक ऑक्साइड, ये आर्सेनिक जो है ये ऑक्साइड की शक्ल में होता है। यहाँ पर arsenic oxide is removed by washing into H two O. हमारे पास पानी हम ऊपर से डालते हैं वाशिंग टावर के अंदर, उससे जो है वाशिंग टावर के अंदर आर्सेनिक ऑक्साइड रिमूव हो जाता है। Then S O two is dried with sulphuric acid in drying tower. Drying tower के अंदर हम क्या करते हैं, एस ओ टू को ड्राई करते हैं Sulphuric Acid को ऐड करते हुए। तो इस तरह से ये तीन टावर पर तीन अलग-अलग काम हो रहे हैं जो कि प्यूरिफिकेशन है एस ओ टू की। आगे चलते हैं, दूसरा स्टेप हमारे पास इंपॉर्टेंट स्टेप है Sulphuric Acid की प्रिपरेशन के अंदर, इसको देखते हैं। तो ये हमारे पास जो दूसरा स्टेप आता है, इस स्टेप को हम कहते हैं oxidation of sulphur dioxide into sulphur trioxide. तो यहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड को फिर से हम ऑक्सीडाइज करके सल्फर ट्राइऑक्साइड में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर S O two is reacted with oxygen to form S O three. S O two को, सल्फर डाइऑक्साइड को हम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाएंगे और हमारे पास एस ओ थ्री बन जाएगा।
तो देखें यहाँ पर हमारे पास जो रिएक्शन हो रहा है ये स्टेप टू है और ये रिएक्शन हमारे पास क्या है, रिवर्सिबल रिएक्शन है। तो इस एरो से आपको पता चल रहा है रिएक्शन क्या है, रिवर्सिबल रिएक्शन है। और आपको पता है कि जब भी कोई रिवर्सिबल रिएक्शन होता है तो वो हमेशा कंप्लीट नहीं होता है। उसको हम क्या करते हैं, उसकी ज़्यादा से ज़्यादा उस रिएक्शन को करवाने की हेल्प करते हैं। तो केमिकल इक्विलिब्रियम वाले चैप्टर में आपने पढ़ा था कि जब भी कोई रिवर्सिबल रिएक्शन होता है वो कंप्लीट नहीं होता है, तो हम ज़्यादा प्रोडक्ट हासिल करने के लिए ली चैटलियर्स के प्रिंसिपल को अपनाते अपनाते हैं। तो यहाँ पर भी हम वही प्रोसेस करने वाले हैं। यहाँ पर एस ओ टू है, ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा तो एस ओ थ्री बनाएगा। इक्वेशन को बैलेंस करते हुए यहाँ पर टू लगाएंगे, यहाँ पर टू लगाएंगे, इक्वेशन बैलेंस हो गई। अब ये जो प्रोसेस है इसमें देखें हीट जो है वो चेंज हो रही है, माइनस फोर्टी फाइव जो है चेंज इन हीट आ रहा है। तो हीट ये जो डेल्टा एच है ये अगर माइनस में हो, नेगेटिव हो, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। तो ये हमारे पास क्या है, एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन के अंदर हमें क्या करना होगा, सिस्टम से हीट निकालनी होगी ताकि रिएक्शन ज़्यादा हो सके, और हमें जो है इनकी कंसंट्रेशन को ज़्यादा बढ़ाना होगा। इस तरह से इसकी कंसंट्रेशन हम ज़्यादा बढ़ाएंगे, मतलब कंटिन्यूस सप्लाई देनी होगी एस ओ टू की। साथ में हम एक कैटलिस्ट को यूज़ करेंगे जो जो कि है V two O five, vanadium pentaoxide इसको कहते हैं। वी टू ओ फाइव यहाँ पर यूज़ होगा। और साथ में टेम्परेचर को जब देखें यहाँ पर ये हीट जब रिलीज़ करता है, एक्सोथर्मिक है तो यहाँ से हीट जब रिलीज़ होती है तो टेम्परेचर बहुत ही बढ़ जाता है, वन थाउजेंड तक पहुँच जाता है। हमें क्या करना है, उसका टेम्परेचर कम करना है ताकि फॉरवर्ड रिएक्शन होता रहे और हमारे पास प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा बने। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, फोर हंड्रेड से फाइव हंड्रेड तक का टेम्परेचर, तो 400 से 500 तक का टेम्परेचर मेंटेन करना है। और ये हमारे पास V two O five vanadium pentaoxide, इसको कैटलिस्ट यूज़ करना है और हमें जो प्रेशर है वो वन से टू ए टी एम रखना है। तो ये कुछ कंडीशंस हैं इस रिएक्शन के लिए। हाई टेम्परेचर जो कि है 400 से 500 तक, और catalyst V two O five vanadium pentaoxide, ठीक है, और प्रेशर वन से टू ए टी एम और continuous supply of sulphur dioxide. ये कुछ कंडीशंस हैं जो इस रिएक्शन के लिए हमें हैं और ये आपको याद रखनी होंगी। तो ये रिएक्शन हमारे पास हो गया जिसमें हमारे पास सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस जो है वो ऑक्सीजन गैस के साथ मिलकर सल्फ़र ट्राइऑक्साइड बना रही। तो सल्फ़र ट्राइऑक्साइड बन गया और ये दूसरा स्टेप है इस प्रोसेस का। ये कहाँ पर हो रहा है, ये हमारे पास हो रहा है जो प्यूरिफिकेशन टावर है उससे आगे हमारे पास एक और टावर है जिसको हम कॉन्टैक्ट टावर कहते हैं। ये प्रोसेस इस कॉन्टैक्ट टावर के अंदर हो रहा है जहाँ पर हमारे पास ये कैटलिस्ट वगैरह सारे यूज़ हो रहे हैं और ये हमारे पास इस टावर को हम कॉन्टैक्ट टावर कहते हैं। और यहाँ पर ये सेम रिएक्शन हमने लिख दिया है two S O two O two और साथ में हमारे पास मिलकर एस ओ थ्री बना रहे हैं। तो ये रिएक्शन हो गया हमारे पास।
स्टेप नंबर थ्री हमारे पास क्या है, इसे हम कहते हैं absorption of S O three. S O three sulphur trioxide, इसकी एब्जॉर्प्शन, इसका एब्जॉर्प्शन ये हमारे पास थर्ड स्टेप है इस Contact Process का। इसके अंदर क्या होता है, S O three is dissolved into concentrated H two S O four to form oleum. यहाँ पर एक हमारे पास जो सल्फर ट्राइऑक्साइड है इसके अंदर हम ऐड करते हैं Sulphuric Acid को। तो ये सल्फर ट्राइऑक्साइड है, इसके साथ हमने ऐड कर दिया ये Sulphuric Acid. अब देखिए मैंने कहा था कि दो जगह पर Sulphuric Acid यूज़ हो रहा है, तो एक हमने प्यूरिफिकेशन के अंदर Sulphuric Acid को यूज़ किया, दूसरा Sulphuric Acid हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं इस सल्फर ट्राइऑक्साइड के साथ। तो जब हमने ऐड किया तो यहाँ पर हमारे पास बन चुका है H two S two O seven. ये जो है कंपाउंड, इसे हम कहते हैं ओलियम। ये हमारे पास ओलियम बन गया है। ये बहुत ही कंसनट्रेटेड ऑयल की तरह होता है और इसे हम ओलियम कहते हैं। It releases heat energy. ये जो रिएक्शन है इसके अंदर हमारे पास जो है वो प्लस में हीट एनर्जी भी निकलती है, इसीलिए इस रिएक्शन को हमें बहुत ही सावधानी से आराम से रिएक्शन को परफॉर्म करना होगा और कंट्रोल करना होगा इस रिएक्शन को। तो इस तरह से अब आप कहेंगे कि सर यहाँ पर हमने ऐड जो किया है आगे चल के वही Sulphuric Acid हमें मिलने वाला है, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर जो हमने Sulphuric Acid ऐड किया है ये बहुत ही, ये कम अमाउंट में होता है। अगर ये इसका वन मोल है तो अगर हम प्रोड्यूस करेंगे तो वो उसका हमें डबल मिलेगा, टू मोल मिलेगा। अगर हम टेन के जी यहाँ पर लगा ऐड करेंगे तो हमें जो आगे मिलेगा वो ट्वेंटी के जी होगा, तो डबल होगा। इसीलिए इसमें बहुत बेनिफिट होता है, ये ऐड करना ज़रूरी होता है। तो ये थर्ड है, ये हमारे पास होता है एक टावर के अंदर। इस टावर को हम कहते हैं एब्जॉर्प्शन टावर। तो यहाँ पर ये टावर मौजूद है, इस टावर को हम एब्जॉर्प्शन टावर कहते हैं। यहाँ पर हमारे पास एस ओ थ्री गैस आती है और इसके साथ हम ऐड कर देते हैं Sulphuric Acid को, और यहाँ पर हमारे पास क्या बनता है, H two S two O seven. इस कंपाउंड को हम ओलियम कहते हैं, O L E U M, oleum. और हमारे पास ये एब्जॉर्प्शन टावर के अंदर ये प्रोसेस होता है। आगे चल के ये जब ओलियम यहाँ से गुजर के लास्ट टावर के अंदर जाता है तो यहाँ पर हमारे पास फिफ्थ स्टेप होता है, इस फोर्थ स्टेप होता है। इस स्टेप को हम कहते हैं डाइल्यूशन। तो ये हमारे पास जो है डाइल्यूट किया जाता है इसको यहाँ पर डाइल्यूशन ऑफ ओलियम। तो ओलियम को यहाँ पर डाइल्यूट किया जाता है। कैसे किया जाता है? वाटर को ऐड करते हुए। Water is added to oleum to obtain desired concentration of sulphuric acid. Sulphuric acid की हमें डिज़ायर्ड कंसंट्रेशन लाने के लिए, मतलब कंसंट्रेशन को कम करने के लिए हम वाटर को ऐड करते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही वाटर को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, वाटर का इसके साथ रिएक्शन होगा और हमारे पास Sulphuric Acid बनेगा और यहाँ पर two mole of sulphuric acid बनेंगे। ये स-, ये जो रिएक्शन हो रहा है ये भी एक्सोथर्मिक है, इसमें बहुत ही ज़्यादा हीट रिलीज़ होती है, इसीलिए इसको, इस रिएक्शन को भी कंट्रोल करना है और आराम से इस रिएक्शन को स्लोली करवाया जाता है। तो इस तरह से हमारे पास Sulphuric Acid बन जाता है। इस लास्ट टावर के हम जो है वो डाइल्यूशन टावर भी कहते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ये डाइल्यूशन टावर के अंदर हम वाटर को ऐड करते हैं, किसके अंदर, ओलियम के अंदर।
तो ओलियम के अंदर वाटर को हमने ऐड किया और उससे हमें क्या मिल गया, sulphuric Acid मिल गया, जो कि हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं। तो इस तरह से हमें Sulphuric Acid मिल जाता है। तो अब देखें Sulphuric Acid हमने दो जगह पे ऐड किया और लास्ट में हमें जो Sulphuric Acid मिला है वो डबल मिला है। यहाँ पर हमने एक मोल लगाया था, यहाँ पर हमें दो मोल Sulphuric Acid के मिल गए। अब जो ये हमें Sulphuric Acid मिला है, ये Sulphuric Acid 98% pure sulphuric acid होता है। तो इस तरह से ये हमारे पास Sulphuric Acid प्रोड्यूस होता है और ऐसे ही इस, इस प्रोसेस पूरे को हम Contact Process कहते हैं। तो आगे चलते हैं, इसकी प्रॉपर्टीज़ को देखते हुए Sulphuric Acid की प्रॉपर्टीज़ को पढ़ते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था आज का हमारा लेक्चर। होपफुली आपको लेक्चर पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे Sulphuric Acid की और साथ में इसके यूजेस को डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।